आज एक मशहूर धमाकेदार और क्रांतिकारी फिल्म लेके आए हैं जो कि मार्वल वालों का पूरा दुनिया ही बदल दिया। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को धपाक से सब्सक्राइब करके वीडियो को खट से लाइक कर दें और शुरू करते हैं आज का लत्तम जुत्तम। फिल्म के स्टार्टिंग में अफगानिस्तान के एगो रेगिस्तान को दिखाया जाता है जहां पर के मिलिट्री का दो तीन गो गाड़ी एकदम दनदनाते हुए जा रहा होता है और इन्हीं गाड़ियों में से एक में अपना हीरो लौह मानव बैठा होता है। वैसे अभी लौह मानव नहीं बना है, बहुत जल्दी बन जाएगा। पूरा से सब मिलिट्री ऑफिसर सबके साथ मजा मस्ती करते हुए जा रहा होता है कि अचानक कहीं से बम बारूद गोली वोली चलना पूरा से शुरू हो जाता है। देखते ही देखते इसका सब मिलिट्री ऑफिसर सब धाराशायी हो जाता है और अचानक एगो बम आके हीरो के सामने गिरता है और ब्लास्ट कर जाता है, जिसके बाद कि हीरो भी छिटक के दूर गिरता है और बेहोश हो जाता है। जब उसको होश आता है तो देखता है कि बहुत सारा नकाबपोश आतंकवादी सब उसको एगो कुर्सी पर चौवाट के बैठाया हुआ है और सब होसेल होसेल कर रहा है। फिर सीन 36 घंटे पहले का दिखाया जाता है जहां पर कि एगो सभा में अपने हीरो का पूरा से वाहवाही हो रहा होता है। वहीं पे बताया जाता है कि अपना हीरो मशहूर हथियार निर्माणकर्ता हॉवर्ड स्टार्क का बेटा है, जो कि चार साल की उम्र में अपना पहला सर्किट बोर्ड बना लिया था, छः साल की उम्र में पहला इंजन बना लिया और सत्रह साल की उम्र में एमआईटी से ग्रेजुएट हो गया और इक्कीस साल की उम्र में अपना स्टार्क इंडस्ट्री जो कि उसके फादर का था वो आके संभाल लिया। फिर देश और दुनिया के लिए बहुत खतरनाक खतरनाक हथियार सब बनाया, जिससे कि दुनिया में अब तक शांति और अमन कायम है। ये सब भाषणबाजी स्टेज पे कलवा दे रहा होता है, जिसके बाद कि हीरो का नाम एगो अवार्ड के लिए अनाउंस करता है, लेकिन हीरो वहाँ होता नहीं है। वो कसिनो में लौंडियाबाजी और सट्टेबाजी कर रहा होता है। इसीलिए हीरो के बाप का दोस्त स्टेज पे आके कुछ देर तक भाषणबाजी करता है और अवार्ड लेके हीरो के लिए चला जाता है वहाँ से। इधर अपने हीरो का सीन दिखाया जाता है जो कि अपने गराज में बैठ के अपना गाड़ी ठीक कर रहा होता है और वहीं पर उसकी सेक्रेटरी पहुंचती है जो कि इस फिल्म की हीरोइन भी है। वो बताती है कि अफगानिस्तान में मीटिंग के लिए आपकी फ़्लाइट थी जिसके लिए कि आप दो घंटे लेट हो। तो हीरो बोलता है कि फ़्लाइट अपना है इसीलिए कोई टेंशन नहीं है, और फिर वो तीन घंटे लेट से पहुंचता है एयरपोर्ट पे। अपने कलवा दोस्त के साथ प्लेन में एयर होस्टेस सबको नचाते हुए दारू सारू पीते हुए अफगानिस्तान पहुंच जाता है और अफगानिस्तान पहुंच के वो कुछ देर तक भाषणबाजी करता है वहां के डीलर सबके सामने और फिर अपने हथियार का नुमाइश करता है। इसके बाद के मिलिट्री के गाड़ी में बैठ के वहां से एयरपोर्ट के लिए जा रहा होता है और रास्ते में ही आतंकवादी हमला करके उसको किडनैप कर लेता है। फिर सीन प्रेजेंट टाइम का दिखाया जाता है जहां पे कि हीरो के सीने में एगो इलेक्ट्रोमैग्नेट लगाया हुआ था एगो बुढ़ऊ, जिसके वजह से उस मिसाइल के ब्लास्ट के बाद भी अब तक हीरो जिंदा था। वो दोनों एगो कमरा में कैद था, वहीं पर आतंकवादी सब पहुंच जाता है और उसको पूरा से लथाड़ना शुरू कर देता है। बोलता है एगो खतरनाक मिसाइल बनाने के लिए जो कि पूरा दुनिया को तबाह कर सके। पहले तो हीरो तैयार नहीं होता है, लेकिन जब हीरो देखता है कि उसके ही स्टार्क इंडस्ट्री का सब हथियार सब ये सब के पास है तो ये तैयार हो जाता है वो हथियार बनाने के लिए। एक्चुअली में हीरो के शरीर में बहुत छोटा छोटा लोहा का छर्रा घुस गया था उस मिसाइल के ब्लास्ट के वजह से।
हीरो के पास एक ही सप्ताह था उस इलेक्ट्रोमैग्नेट के सीने में लगे होने के बावजूद भी। इसीलिए हीरो उस बुढ़ाओ के मदद से एक आर्क रिएक्टर बनाता है और अपने सीने में लगा लेता है, जिसके बाद कि लोहा का जितना छर्रा था उसके सीने तक नहीं पहुंचेगा और वो मरेगा नहीं। हीरो को पता था कि उस मिसाइल के बन जाने के बाद वो दोनों को मार देगा सब आतंकवादी सब, इसीलिए हीरो अपने लिए एगो खतरनाक सूट बनाता है ताकि वहाँ से भाग सके। लेकिन सूट के बन जाने के बाद जब वहाँ से वो दोनों भाग रहा होता है तो बुढ़ाओ को सब आतंकवादी सब पकड़ के भून देता है, लेकिन हीरो सबको मारते पीटते किसी तरह से उस सूट के साथ वहाँ से उड़ के भाग जाता है, एक रेगिस्तान में जाके गिरता है। वहाँ उसका कलवा दोस्त आके हेलीकॉप्टर से उसको बचा के लेके अमेरिका चला जाता है। वहाँ पहुँचते ही वो सबसे पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है, क्योंकि मरते हुए वो बुढ़ऊ साइंटिस्ट इसको बोल के गया हुआ था कि तुम हथियार बनाने के अलावे भी बहुत कुछ दे सकते हो दुनिया को। इसीलिए पत्रकार के बीच अपने पप्पा के टकलू दोस्त के सामने ही स्टार्क इंडस्ट्री के हथियार डिवीजन को बंद करने का ऐलान कर देता है। बात से वहाँ पूरा हो हो मच जाता है, लेकिन हीरो पूरा से तमसाया हुआ था, इसीलिए वो अपना बात बोल के वहाँ से निकल जाता है। फिर हीरो अपने लैब में आके एक नया आर्क रिएक्टर बना लेता है और अपने सेक्रेटरी को बुला के अपने सीने में से पुराना वाला को निकलवा के नया वाला फिट करवा लेता है। इधर किडनैपर सब जो था, हीरो जो सूट पहन के वहाँ से भागा था, उस सूट का जो कचरा बचा हुआ था रेगिस्तान में वो उठा के लेके चला जाता है वहाँ से। इधर हीरो भी चुपचाप बैठा हुआ नहीं रहता है, वो भी अपने लिए नया सूट बना रहा होता है जो कि उसके सीने में लगे हुए आर्क रिएक्टर से ही चलता। उसको बनाने के दौरान काफ़ी दुर्घटना भी घटता है, लेकिन उसकी सेक्रेटरी जो रहती है वो जो सीना से निकाल दिया था आर्क रिएक्टर, उस आर्क रिएक्टर को शीशा में पैक करके हीरो को गिफ्ट करती है। इधर टकलू बुढ़ो भी काफ़ी कोशिश करता है कि एक आर्क रिएक्टर का डुप्लीकेट बना के उसको दे दे ताकि वो भी उस पर research कर सके, लेकिन हीरो मना कर देता है देने से। फिर किसी तरह से काफ़ी दुर्घटनाओं का सामना करते हुए अपना सूट तैयार कर लेता है हीरो और पहला फ्लाइट लेता है उड़ने का। और उड़ते उड़ते वो हवा में इतना ऊपर तक चला जाता है कि बर्फ़ के वजह से उसका सूट फेल कर जाता है और ज़मीन पे गिरने लगता है, जिसके बाद किसी तरह से वो मैनुअली उसको ऑपरेट करता है और बच के आके घर पे आता है। इधर जो पुराना सूट आतंकवादी सब ले गया था रेगिस्तान से उठा के, उसको भी वो लोग जोड़ रहा होता है किसी किसी तरह से उसी का नक्शा देख के। इधर फिर अपने हीरो को एक पार्टी में दिखाया जाता है जहां पर कि अपने सेक्रेटरी के साथ कुछ देर तक कमर मटकाता है, लेकिन कुछ देर के बाद वहां पर एक पत्रकार आती है जो कि हीरो को कुछ फोटोग्राफ्स दिखाती है और बोलती है कि ये गुलमीरा का है, जहां पर कि इसी का हथियार लेके कुछ आतंकवादी लोग उत्पात मचा रहा होता है, जिससे कि काफ़ी गुस्सा हो जाता है और वो टकलू को जाके काफ़ी भला बुरा कह देता है, क्योंकि वही इसका हथियार डिवीजन संभाल रहा था अभी। जिसके बाद वो टकलू बुढ़ऊ वहाँ से तो हीरो से लड़ाई करके चला जाता है, लेकिन जब हीरो अपने घर पे लौट के आता है तो न्यूज़ चैनल पे देखता है वही गुलमीरा शहर में पूरा आतंकी मचा रहा होता है आतंक। इधर हीरो का सूट तैयार था पेंट वेंट होके, जिसको कि पहनने में काफ़ी मुश्किल होता है, लेकिन किसी तरह से उसको पहन के निकल जाता है हीरो गुलमीरा के लिए।
वहाँ पर आतंकी सब लोगों को पूरा से लतिया रहा होता है पकड़ के, लेकिन हीरो वहाँ पहुँचते ही सबको पूरा से थकुचता है और उसके बाद मेन गुंडा को बाहर निकाल के बोलता है कि इसके साथ जो करना है करो, बोल के वहाँ से जाने लगता है। लेकिन एगो टैंक से हीरो पे हमला हो जाता है और उसके बाद हीरो वहाँ पे जाके उस सब जितना वहाँ पे मिसाइल उसाइल रहता है सबको ब्लास्ट कर देता है और वहाँ से चला जाता है। इधर टकलू बुढ़ऊ वही आतंकी सबके पास पहुंच जाता है और अब पता चलता है कि टकलू बुढ़ऊ ही सुपारी दिया था हीरो को मरवाने के लिए वो आतंकी को, लेकिन आतंकी उसको किडनैप करके उससे हथियार बनवाना चाहता था। अब की बार वो टकलू बुढ़ऊ हीरो का वो टूटा फूटा हुआ सूट जो था आतंकी सबके पास वो लेने के लिए गया था। उस सूट लेने के बाद सब आतंकी सबको बंदूक से पकड़ के भून देता है और वहाँ से चला जाता है। इधर अपना हीरो लौह पुरुष iron man, जिसका कि मूवी में नाम Tony Stark है, वो अपने सेक्रेटरी को पटिया के स्टार्क इंडस्ट्री के उस टकलू बुढ़ऊ के मेन ऑफिस में से उसके मेन कंप्यूटर में से सीक्रेट इंफॉर्मेशन चुराने के लिए भेज देता है। वो उस सब इंफॉर्मेशन को ले ही रही होती है पेन ड्राइव में कि वहाँ पे टकलू बुढ़ऊ पहुँच जाता है, लेकिन किसी किसी तरह से बातों में उलझा के वो पेन ड्राइव वहाँ से लेके चली जाती है लड़की। उसके जाते ही जैसे ही बुढ़ऊ अपना सिस्टम चेक करता है तो उसको सब समझ आ जाता है। उसके बाद वो बुढ़ऊ तिल मिलाए हुए सीधे हीरो के पास पहुंचता है और एक डिवाइस के मदद से हीरो को पंद्रह मिनट के लिए पैरालाइज्ड कर देता है और उसके सीने से वो आर्क रिएक्टर बाहर निकाल लेता है। फिर वो हीरो को काफ़ी सारा डायलॉगबाजी देता है और बताता है कि हम ही तुमको मारने के लिए आतंकी संगठन को सुपारी दिए थे, तुमको इस सब में अपने सेक्रेटरी पेपर को नहीं शामिल करना था, अब उसे भी मरना होगा, बोल के वहाँ से चला जाता है। इधर पेपर हीरो के दोस्त कलवा को फ़ोन करती है और सब सच्चाई बताती है, जिसके बाद कि कलवा अपने गाड़ी से हीरो के घर की तरफ निकल जाता है। हीरो घसीटता हुआ अपने घर के नीचे जो गराज था उसमें पहुंचता है, जहां पे कि हीरोइन के द्वारा दिया गया वो पुराना वाला आर्क रिएक्टर जो शीशा में पैक था उसको तोड़ के उसको अपने सीने में लगाना चाहता है, लेकिन किसी तरह से अपने एक रोबोट के मदद से उसको अपने सीने में लगा लेता है, लेकिन बेहोश हो जाता है। तब तक में उसका कलवा दोस्त वहां पहुंच जाता है और उसको उठाता है। इधर हीरोइन बहुत सारा ऑफिसर सबको लेके गुंडा के अड्डा में पहुंच जाती है और हीरो भी अपने सूट में फिट होके निकल जाता है गुंडा को थकुचने के लिए उसके अड्डा पे। इधर सब ऑफिसर सब गुंडा के लैब में गुंडा का बड़ा सा सूट ढूंढ रहा होता है, लेकिन किसी को कुछ नहीं मिल रहा होता है। लेकिन अचानक अंधेरे में से बाहर निकलता है एक बड़ा सा खतरनाक सूट और सब ऑफिसर सबको पूरा सा थकुचना शुरू कर देता है। हीरोइन किसी तरह से भाग के वो बिल्डिंग से बाहर निकल जाती है, तब तक मैं वहाँ पे पहुँच जाता है iron man. लास्ट टाइम पे हीरोइन को मारने ही वाला रहता है अपने गन से गुंडा, तब तक मैं हीरो वहाँ पहुँच के उसको बचा लेता है।
फिर शुरू होता है हीरो और मेन गुंडा के बीच लत्तम जुत्तम। हीरो को मेन गुंडा पकड़ के पूरा से थकुच रहा होता है, काहे कि हीरो का आर्क रिएक्टर जो था वो काफ़ी पुराना हो चुका था और 45% ही सिर्फ एनर्जी बचा था। एक बार करता है मेन गुंडा पे, एक 19% सिर्फ एनर्जी बचता है हीरो के पास। इधर मेन गुंडा का आर्क रिएक्टर भी बिल्कुल नया था और सूट भी काफ़ी बड़ा और तगड़ा था, जिसके वजह से कि हीरो वहां से काफ़ी भागने का इधर उधर कोशिश करता है, लेकिन मेन गुंडा उसको पकड़ के पूरा से थकुचता है। दोनों के आपस के जुधमजुध के वजह से हीरो के सूट का पूरा एनर्जी खत्म हो चुका होता है, जिसके बाद हीरो अपने सेक्रेटरी से बोलता है कि बड़ा सा आर्क रिएक्टर जो रखा हुआ है नीचे, उसको जाके तुम चालू कर दो। जैसे ही तुम चालू करोगे हम उड़ के दूर चले जाएंगे और छत के ऊपर जो कुछ भी है वो सब कुछ उड़ के धुआं धुआं हो जाएगा और उसी में मेन गुंडा भी मर जाएगा। हीरोइन आर्क रिएक्टर के सब सर्किट को चालू कर रही होती है और मेन गुंडा जो रहता है वो अपना सूट खोल के एकदम डायलॉगबाजी करना शुरू कर देता है, जिसके वजह से कि हीरो उसके पीछे जाके उसका निशाना लगाने वाला सिस्टम बिगाड़ देता है। इधर हीरोइन पूरी तरह से तैयार रहती है उस आर्क रिएक्टर को चालू करने के लिए, लेकिन हीरो जस्ट ऊपर में रहता है उस आर्क रिएक्टर का और मेन गुंडा बार बार अपने हथियार से हमला कर रहा होता है उस पर, जिसके बाद हीरो बोलता है कि उस आर्क रिएक्टर को चालू कर दो और हीरोइन चालू कर देती है। हीरो का सूट काफ़ी छोटा होता है, इसीलिए वो दूर जाके गिर जाता है बिजली के झटका से, लेकिन गुंडा का सूट इतना भारी होता है कि उसमें पूरा का पूरा बिजली का झटका लग जाता है। इतना सारा बिजली के झटका के वजह से गुंडा मर जाता है और छत के ऊपर से नीचे आर्क रिएक्टर में गिर जाता है, जिसके वजह से जोरदार ब्लास्ट होता है और सब कुछ जल के भस्म हो जाता है। हीरो को अपने घर में दिखाया जाता है, जहाँ पे कि उसकी सेक्रेटरी उसका मेकअप कर रही होती है और शील्ड का एक ऑफिसर एजेंट कॉल्सन आके उसको बताते हैं कि एक मनगढ़ंत कहानी सुनाना है आपको, कल रात जो कुछ भी हुआ है उसके लिए। एक्चुअली में वो ये चाहता था कि किसी को भी पता न चले कि टोनी ही iron man है। और फिर आखिरकार बहुत सारे न्यूज़ रिपोर्टर के सामने Tony Stark को कलवा बुलाता है और Tony Stark वहां आके काफ़ी सारा भाषणबाजी देता है, लेकिन आखिरकार वो सच बता ही देता है सबके सामने कि मैं ही iron man हूँ, जिसके बाद सब पत्रकार हो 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 मचाना शुरू कर देता है वहाँ पर। वैसे ये फिल्म यहीं पे ख़त्म होता है, लेकिन एक दो दिन के अंदर ही इसका दूसरा पार्ट भी अपलोड कर देंगे iron man 2।
जार्विस, आपका स्वागत है। ओह, मैं यहाँ आया हूँ एवेंजर इनिशिएटिव के बारे में बात करने।
अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को धपाक से सब्सक्राइब करके वीडियो को खट से लाइक कर दें। हम मिलते रहेंगे इसी तरह के बवाल मूवी के साथ, तब तक के लिए बाय।
मिस्टर स्टार्क, तुम इस विश्व ब्रह्मांड का एक हिस्सा बन चुके हो।